हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल the divine tarot में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब हैप्पी होंगे, पॉजिटिव फील कर रहे होंगे, पॉजिटिव सोच रहे होंगे। सो, आज जो रीडिंग करने जा रही हूँ ये है आप लोगों के लिए मंथली राशिफल, जिसमें हम देखेंगे जनवरी के मंथ में ओवरऑल आप लोगों की लाइफ में क्या क्या एक्सपेक्टेड है, आपकी लव लाइफ, आपका करियर, आपका बिजनेस, ओवरऑल सभी चीज़ों को हम लोग जो है चेकआउट करने वाले हैं कि एक राशि अनुसार। और आप लोगों को मंथली रीडिंग्स पसंद है तो आप लाइक प्रेस कर सकते हैं। और दूसरा, आप लोगों को रीडिंग रिलेटेड या आप लोगों को कंसल्टेशन रिलेटेड या आपको ब्रेसलेट रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स बॉक्स और आपको स्क्रीन पे मिल जाती है। साथ ही साथ मून साइन नहीं पता, डेट ऑफ बर्थ के अनुसार भी नहीं आइडिया लगता, नाम के अनुसार भी नहीं पता चलता, तो आप लोग जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अगेन चेकआउट कर सकते हैं। मैंने आप लोगों के लिए डिटेल्स समराइज़ करके रख दिया है, उसमें आप अपने नाम को भी चेक कर सकते हैं कि आपकी राशि कौन सी है। देखो, राशि आपको किस अनुसार देखनी है, मोस्ट कोशली, मोस्टली कोशिश करो नाम के अनुसार देखने की। अगर पॉसिबल नहीं है आपको डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से देखने देख सकते हैं, star star sign, moon sign, sun sign, rising sign, जैसे चाहे वैसे आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। एक एक राशि मैं आप लोगों के लिए JANUARY MONTH के लिए पोस्ट कर रही हूँ। और यस, उसके अलावा जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग नहीं थी, था नहीं, बल्कि लड़की लड़का लड़का लड़की पे नहीं बल्कि एनर्जीज पे ध्यान दीजिएगा। साथ ही साथ रीडिंग जर्नल है, ज़रूरी नहीं कि सब लोग के लिए रिजोनेट करे, पर मोस्ट ऑफ the time कर जाती है। ये tarot रीडिंग्स हैं जिसको आप अपने गाइडेंस पर्पसेस और अपने लिए जो है कुछ जानकारी, जो अपने एनलाइटमेंट के लिए कुछ आप लोगों को नॉलेज मिल जाए, उस पर्पसेस के लिए देख सकते हैं, ठीक है। सो हम लोग अपनी राशि जो है शुरू करते हैं। अब बारी है धनु राशि की, देखेंगे धनु राशि वालों के लिए क्या एक्सपेक्टेड है साल 2024 जनवरी के महीने में। Ten of cups, knight of swords, king of cups, three of cups, eight of cups, hierophant, page of cups, ten of wands, empress, judgement, eight of pentacles. Okay, hmm धनु राशि वालों, आप लोगों के करियर फाइनेंसेस में अगर मैं देखूं तो करियर और फाइनेंसेस पे आपके लिए सिचुएशन तो बहुत बेहतर है, बट आप इमोशनल ज़्यादा रहेंगे इस महीने। आप प्रैक्टिकल से ज़्यादा इमोशनल होते नज़र आ रहे हैं। ऐसे तो आप नई नई चीज़ें सीखते हो और लर्न करते हुए नज़र आ रहे हैं, अपने आप में ज़्यादा बैठ रहे हैं, क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा दिख रही है आपकी एनर्जीज़ में। मुझे आ, आपकी एनर्जी में ना क्लियरली चेंजेस बहुत दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर मुझे ट्रांसफ़र ट्रा, और ट्रांसफॉर्मेशन ज़्यादा दिख रहा है आपकी एनर्जी में। आप इस महीने खुद को बदलते हुए नजर आ रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन से गुजरेंगे, किसी तरीके का चेंज करेंगे, हो सकता है जॉब स्विच करेंगे, जॉब चेंज हो सकती है आपकी, या आप अपने कार्य को करने का तरीका बदलेंगे। क्रिएटिविटी में कहीं ना कहीं कुछ रिस्क और चैलेंजेस भी फेस करेंगे। यहाँ पर मुझे ट्रैवलिंग दिखाई दे रही है और ये एनर्जी क्लियरली मुझे जॉब के रिलेटेड भी हो सकता है कि दिख रही है कि आप जॉब में कोई ट्रैवलिंग वगैरह करेंगे। रीबर्थ की एनर्जी बहुत ज़्यादा है आपकी, ऐसा लग रहा है कि नया जन्म ले रहे हैं, काफ़ी कुछ बदल रहा है। इमोशन आपके ऊपर इस महीने काफ़ी ज़्यादा हैवी रहेंगे। चंद्र की दृष्टि ज़्यादा दिखाई दे रही है, इमोशनली आप बहुत सोच विचार करेंगे। ग्लो अट्रैक्शन तो बहुत बढ़ेगा इस महीने, आपका ग्लो अट्रैक्शन, आपकी शाइन बहुत बढ़ेगी, आप एक अट्रैक्टिव पर्सनालिटी बनते नजर आ रहे हैं। मेडिटेशन भी बहुत करेंगे या आपके अंदर की एनर्जी कहीं ना कहीं ऐसी रहेगी कि खुद को इमोशनल बैलेंस भी करेंगे, इमोशनली खुद को कंट्रोल करेंगे, एक्सप्रेसिव ज़्यादा नहीं रखेंगे, लाइक ज़्यादा एक्सप्रेस करने से दूर भागेंगे, काम में ज़्यादा व्यस्त रहेंगे, वर्क को लेकर बहुत ज़्यादा बिजी रहेंगे। बट मुझे प्रैक्टिकल माइंडसेट नहीं दिख रहा है, डे ड्रीमिंग बहुत रही, दिख रही है। डे ड्रीमिंग बहुत करेंगे, कहीं ना कहीं ख्याली पुलाव बनाएंगे कुछ चीज़ों की सफलता, कुछ सफलता मिल जाने का या कुछ बेनिफिट्स हो जाने का। यहाँ पर क्लियरली मुझे दिख रहा है कि इस महीने आप एक अपने, अ, कंधों पर इमोशन का बर्डन यानी कि भावनाओं का बोझ उठाते हुए नजर आएंगे। अपने ऊपर भावनाओं को मतलब ओ, एक कुछ ऐसे इमोशनल थॉट हैं जो आपको कहीं ना कहीं, अ, थोड़ा सा एग्जॉस्ट कर रहे हैं, ऐसी एनर्जी है। और यहाँ पर क्लियरली मुझे दिख रहा है कि कुछ चेंजेस आपके लिए इस, अ, महीने आप लोगों के लिए एक्सपेक्टेड है। बाकी हाँ, फाइनेंसेस में चीज़ें बेहतर है, फाइनेंशियल स्थिति, अ, स्थिति जो है स्पेशली महीने के स्टार्टिंग टाइम पे अच्छी बनती नज़र आ रही है। आपके किए गए कार्य में आपको सफलता मिल रही है। लेजीनेस हो सकती है, आप लेजी फील करें या कार्य को थोड़ा टालते हुए नजर आएंगे, हर काम को थोड़ा सा कल करते परसों करते वाली एनर्जी में ज़्यादा रहेंगे। और आइसोलेशन की स्थिति भी ज़्यादा बन रही है, चांसेस है कि आप अप-, अपने आप में रहना, अकेले रहना ज़्यादा प्रेफर करेंगे। सोशलाइज करने से थोड़ा सा इनकार करेंगे। लोग आप में इंटरेस्ट भी लेंगे सोशलाइज करने के लिए, तो आप थोड़ा सा tata bye bye sayonara good night बोलते हुए नजर आएंगे। इस तरीके की एनर्जी ज़्यादा दिख रही है। बात करूँ पार्टनर के साथ लव लाइफ में आपके लिए क्या एक्सपेक्टेड है। जो लोग मैरिड हैं, पार्टनर कपल्स वगैरह हैं, उन लोगों के लिए अगर मैं कहूँ तो इस रिलेशनशिप में आप बहुत ज़्यादा बर्डन फील करेंगे। आपको लगेगा कि आप इस रिश्ते में ज़रूरत से ज़्यादा करते चले आ रहे हैं। आप अपने पार्टनर को हमेशा समझते हैं, अंडरस्टैंडिंग दिखाते हैं, हमेशा आप उनकी केयर करते हैं, पर वो व्यक्ति आपके लिए उतना वैल्यूएबल नहीं रहा, यानी कि वो व्यक्ति आपके लिए कुछ नहीं करते, ना एफर्ट्स डालते हैं और ना ही किसी तरीके की ऐसे एक्शंस लेते हैं जिससे आप उनसे वापस से बोलते ना उनके साथ अट्रैक्शन फील कर सकें। आपको कहीं ना कहीं रोमांस की कमी का एहसास होगा, पार्टनर के अप्रोचेस की कमी महसूस होगी। आप अपने इमोशंस को उनके सामने एक्सप्रेस करने से इनकार करेंगे, इग्नोर ज़्यादा करते नजर आ रहे हैं। स्टार्टिंग ऑफ the month तो आप लोगों के लिए रोमांटिक और अच्छा है, लेकिन बाद में बीच महीने से आप अचानक से बहुत बदलते हुए, पार्टनर के साथ आपका व्यवहार बदलता हुआ, चेंज होता हुआ नजर आ रहा है। और आप चांसेस भी है कि पार्टनर को छोड़कर ही ट्रैवल करने भी जा सकते हैं। There are chances कि आप ट्रैवलिंग भी करेंगे। यहाँ पर अजीब अजीब सी धारणाएं भी, ख्याली पुलाव बनाते हुए भी आप पार्टनर को लेकर नजर आएंगे, यानी कि बिना वजह की सोच विचार करके आपको लगेगा कि नहीं पार्टनर बदल गया है, सब कुछ चेंज हो रहा है, सब कुछ बदलाव आ रहा है। यहाँ पर आप जो है अपने रिश्तों में बहुत ज़्यादा बोझ और बर्डन महसूस करते हुए नजर आ रहे हैं।
इस महीने यहाँ पर मैं जो ओवरऑल एनर्जी में आपकी देख पा रही हूँ, जो ऑब्स्टेकल है वो ये है कि आप खुद को अकेला करने पे लग गए हैं, सोशलाइज नहीं कर रहे हैं। इस महीने जितना हो सके गेट टुगेदर में पार्टिसिपेट करें, सोशलाइज करें, लोगों से मिले जुलें, अपने आप पे बिलीव करें, खुद पे कॉन्फिडेंस रखें, खुद के साथ सिंगार, खुद के रख रखाव पे ध्यान दें, खुद को ऐसा नहीं बनाए कि नहीं मुझे तो अकेले रहना है, मुझे तो किसी की ज़रूरत नहीं, ये सोच विचारों से थोड़ा दूर रहें, ठीक है। क्योंकि इस महीने मुझे क्लियरली दिख रहा है कि आपकी एनर्जी में सैटर्न और इमोशन दोनों साथ में दिख रहे हैं, यानी कि चंद्र भी है, सैटर्न का प्रॉब्लम भी है। क्लियरली दिख रहा है कि आप इमोशनल बहुत ज़्यादा होंगे, अकेलापन बहुत महसूस करेंगे और अकेलेपन को मिटाने के लिए खुद को बिजी रखेंगे, व्यस्त रहेंगे और चीज़ों को लाइक और काम पे या और चीज़ों पे फोकस ज़्यादा करते हुए नजर आएंगे, सामने वालों को इग्नोर करेंगे। लाइक कुछ, कुछ लोगों को आप इग्नोर ज़रूर करते नज़र आ रहे हैं। सिंगल्स के लिए अगर मैं कहूँ तो सिंगल्स को आ, यार मुझे देखो क्लियरली दिख रहा है कि सिंगल्स के लिए ऑफ़र अपॉर्चुनिटी तो आ सकती है, वो स्टार्टिंग ऑफ the month में ही आती हुई दिख रही है कि कोई अच्छा ऑफर सिंगल्स को मिल सकता है, एक अच्छा फैमिली रिलेटेड। ये अरेंज मैरिज मुझे ज़्यादा होने के चांसेस है। अरेंज मैरिज के लग रहा है कि प्रपोजल या ऑफ़र आ सकता है, बट उस ऑफ़र को लेकर आप मुझे ज़्यादा एक्साइटेड या इंटरेस्टेड नहीं दिखाई दे रहे हो। इमोशनल फैसले करोगे और कहीं ना कहीं उस रिश्ते से बैकआउट करोगे, यानी कि मुझे दिख रहा है कि आप उस रिलेशनशिप में आगे बढ़ने से इनकार करोगे और ख़ुद पे फोकस करने की डिसीजन लोगे। पता नहीं क्यों करोगे, वो तो आप ही जानते हो, बट ये एनर्जी आप लोगों की रिफ्लेक्ट हो रही है। यहाँ पर अब मैं नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन वालों के लिए बात करती हूँ। देखो यूनिवर्स मुझे बताएं नो कॉन्टैक्ट जो धनु राशि वाले हैं, जो नो कॉन्टैक्ट में हैं, उनके लिए बताएं क्या एक्सपेक्टेड है जनवरी 2024 में। King of Wands, King of Swords, Magician, Nine of Swords. आप अपने पार्टनर को एक प्लेयर एनर्जी में फील करेंगे। आपको लगेगा कि पार्टनर जो है आपके गलत हैं, आप शायद उनको शुरू से ही समझ नहीं पाए। आपके अंदर एक ऐसी एनर्जी बनेगी जहाँ पर आप उनसे कोल्ड हो जाएंगे, उनसे बात नहीं करेंगे, उनसे दूरी बनाएंगे। देखो वो व्यक्ति अप्रोच भी करे तब भी आप उनसे बात नहीं करने वाले। क्लियरली मुझे दिख रहा है कि आप उनको लेकर बहुत पेनफुल और हर्ट फील करेंगे। आपको ऐसा लगेगा कि उस व्यक्ति ने आपके साथ चीटिंग जो है की है, कुछ चीज़ों में आपको चीट किया, आपके साथ चीज़ें गलत की, आपको मैनिपुलेट किया, बेवकूफ़ बनाया, अपनी गलती मानने की जगह उल्टा आप ही के ऊपर गलतियाँ डाल दी। आप अचानक से अपनी सेल्फ वर्थ पे फोकस करते नजर आएंगे। और जैसे कि मैंने स्टार्टिंग ऑफ the reading में ही ये चीज़ नोटिस कर ली थी, इस महीने आप मूव ऑन करेंगे, अपने रिश्ते से मूव ऑन करते हुए दिखाई दिखाई देंगे। आपको ये लगेगा it's better कि मैं अपने आप पे फोकस करूँ, क्योंकि इस लाइफ में मुझे नहीं लगता कि इस इंसान को मैं अपनी इतनी एनर्जी या टाइम दे दे दूँ और वो ये ये डिज़र्व करते हैं। लाइक इस तरीके की एनर्जी है। मैजिशियन की एनर्जी रिप्रेजेंट कर रही है कि आप अपने आप में स्वाभिमान जगाएंगे, बहुत ज़्यादा स्वाभिमान आपका बढ़ेगा। आपको लगेगा कि it's better कि मैं अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाऊं, उस पर फोकस करूं, अपने फाइनेंसेस को और बेहतर करूं, इस तरीके की एनर्जी है। आइसोलेशन या नो कॉन्टैक्ट की सिचुएशन आपकी तरफ से इस महीने क्रिएट होगी। आपके पार्टनर आपको अप्रोच करें नहीं करें उससे आपको फ़र्क नहीं पड़ता है, आप बेसिकली उनसे नहीं बात करने वाले, क्योंकि आपको लगेगा कि उस व्यक्ति की वजह से आपने बहुत कुछ फेस किया, बहुत सारी तकलीफ़ें झेली जो आप डिज़र्व नहीं करते हैं। आप अपने पार्टनर को लेकर बहुत एग्जॉस्ट होंगे और आपको लगेगा कि ये व्यक्ति ने आपके साथ चीट किया है, क्योंकि प्लेयर की एनर्जी में दिख रहा है। आपको लगेगा कि आपके पार्टनर सिर्फ और सिर्फ आपके साथ फिजिकल होना चाहते थे और आपको सिर्फ अपने बेनिफिट के लिए मैनिपुलेट करते रहे। लाइक उनके कुछ सत्य का एहसास आपको काफ़ी ज़्यादा ऐसा लग रहा है कि कुछ सेल्फ रियलाइजेशन आपको बहुत ज़्यादा होगी। आप उनके साथ रिश्ते में रहने से इनकार करेंगे और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिख रहा है कि आपको कुछ लाइक आंखों पे जो पर्दे हैं ना वो बहुत स्ट्रांगली उठते नज़र आएंगे। आप बहुत समय से ना किसी तरीके के अंधेरे में थे इस रिलेशनशिप में, बहुत ज़्यादा भयंकर अंधेरे में, जिसमें आपने बहुत सारे प्लानिंग्स किए हुए थे, डे ड्रीमिंग की थी, एक दिन आएंगे, एक दिन ये होगा, एक दिन वो होगा, क्योंकि ख्याली पुलाव तो मुझे स्टार्टिंग की रीडिंग में ही दिख गया था आपका। बट दिस टाइम आप ऐसे हो जाएंगे कि नहीं, अगर कुछ होना होता तो अब तक हो चुका होता, इतना टाइम नहीं लगता। यानी कि इस रिलेशनशिप से आप बैकआउट करने की तैयारी या कमर कसते हुए ज़रूर नज़र आएंगे इस महीने। इस महीने आप अपने आप को चुनेंगे। हाँ, ये इस डिसीजन आपके लिए इजी नहीं होने वाला है, थोड़ा सा स्ट्रेसफुल रहेगा आपके लिए सिचुएशन। आपको नींद की प्रॉब्लम या हेल्थ के रिलेटेड इश्यूज़ भी होने वाले हैं। क्लियरली मैं देख पा रही हूँ कि ये आपके लिए बहुत ही पेनफुल और एग्जॉस्टेड डिसीजन दिखेगा। आपको अपने पार्टनर की कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ भी दिखेंगी जो आपको सही नहीं लगेंगी, जिससे आपको चोट पहुंचेगी। बट कहीं ना कहीं आप अपने आप को पुश करते हुए फाइनली एक सेंसिबल डिसीजन लेते हुए नजर आएंगे। सो ये थी आप लोगों की रीडिंग। आप लोगों को रीडिंग पसंद आई, आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं, ढेर सारा प्यार दे सकते हैं। उसके अलावा अन्य कोई जानकारी अगर आप लोग चाहते हैं, आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेकआउट कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही। Bye, take care, Om Sai Ram.